Hello friends तो आज हम बना रहे हैं rasgulle. rasgulle तो सभी को पसंद आते हैं। टेस्टी rasgulla, सॉफ्ट स्पंजी एकदम मुँह में घुल जाने वाला। तो rasgulle तो हम सभी ने बहुत खाए होंगे दोस्तों और कई बार खाए होंगे, लेकिन हम जब भी rasgulle खाते हैं तो ज़्यादातर हम छेने के rasgulle खाते हैं जो दूध से बने होते हैं। आज हम बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल से rasgulle बनाने वाले हैं। मैं इन्हें बनाने वाली हूँ chawal ke aate से। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में और एकदम नई और यूनिक recipe होने वाली है आप सबके लिए। तो बने रहिए पूरे वीडियो में मेरे साथ। वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, स्किप करेंगे आपको तो कुछ छूट जाएगा बीच में और उसके बाद आपके rasgulle अच्छे नहीं बनेंगे, तो इसलिए वीडियो को पूरी देखिएगा। राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Aapki Apni Rasoi में। तो देखते हैं कैसे हम इस वीडियो को बना रहे हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये सबसे पहले हम Chashni बना रहे हैं। 1 कप चीनी ली है मैंने इसके लिए और 2 कप पानी हम इसमें ऐड करेंगे चीनी में। और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो उस हिसाब से चीनी लीजिएगा, जितनी चीनी है उसका डबल पानी लेंगे हम। देखिए इसको मिलाते हुए चीनी के घुल जाने तक हम इसको चलाते रहेंगे कंटिन्यूसली। अब हम यहाँ पर बना रहे हैं अपना डो। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 1.5 से पौने दो कप दूध लिया है और दूध को चलाते हुए एक उबाला आने देंगे। कंटिन्यूसली चला लेंगे इसको, दूध लग जाएगा। देखिए दूध में मैंने चीनी पहले ही मिला दी है 3 से 4 चम्मच। अब हम इसमें 1 कप चावल का आटा मिलाएँगे। इस टाइम पर आप गैस को या तो बंद कर दीजिए या बिल्कुल सिम कर लीजिए, क्योंकि चावल का आटा बहुत जल्दी कुक हो जाएगा। और इसको मिलाते हुए बढ़िया से पका लीजिए साथ में एक साथ। बहुत जल्दी पकता है तो दोस्तों गैस ऑफ ही कर दें तो ज़्यादा बेटर है। उसके बाद इसको मिला के आप गैस को जला लीजिएगा। ये देखिए मैंने इसको मिलाते हुए बढ़िया करके कुक कर लिया है। 2-3 मिनट लगेंगे इसको कुक होने में, ज़्यादा ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए बढ़िया करके डो फॉर्म में आने लग गया है, ये सब मिक्स हो गया बढ़िया करके, इकट्ठा भी हो गया है बढ़िया। और अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और इसको ढक्कन लगा के 3 से 4 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे, जिससे थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाएगा, फूल जाएगा और थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, जिससे हम इसकी लोई वगैरह बना सकें। इधर Chashni को देख लेते हैं। इसमें मैंने 3-4 इलायची कूट के डाल दी हैं। अगर आपके पास इलायची का पाउडर है तो आप वो डाल लीजिए। अब देखिए Chashni हमारी लगभग बन रही है। इसे भी बिल्कुल हल्की आंच पे रखिए। हमें एक तार की Chashni नहीं बनानी है इसके लिए, बस Chashni चिपचिपी होनी चाहिए, इससे ज़्यादा Chashni को नहीं पकाना है। इधर हम आटा निकाल लेंगे अपना। देखिए लगभग ठंडा हो गया है, इतना ठंडा होना चाहिए कि आप इसमें हाथ लगा सकें। अब इसको हम फैला लेंगे, जो बीच में से इकट्ठा है उसमें कहीं ज़्यादा गर्म हो तो इसलिए इसको इस तरीके से चारों तरफ फैला लेंगे, जिससे आसानी से ठंडा हो जाएगा। आप इजीली इसमें हाथ लगा लेंगे। अब देखिए ये बहुत ज़्यादा ड्राई होता है चावल का आटा, तो हम इसमें एक चम्मच भर के Desi ghee मिला रहे हैं। अगर आपके पास मेल्टेड Desi ghee है तो आप डेढ़ से दो चम्मच मिलाइएगा, मेरे पास जमा हुआ है तो मैंने एक चम्मच मिलाया है। और इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे बढ़िया करके, और कहीं पर लम्स या गुठली नहीं रहनी चाहिए। मिक्स करते हुए हम इसका एक डो लगा लेंगे आटे की तरह। देखिए कितना बढ़िया चिकना सॉफ्ट डो लगाया मैंने, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी लगाना है। और अब थोड़ी थोड़ी लोई लेके हम इसके rasgulle बना लेंगे। देखिए इतना बड़ा पेड़ा, इसमें कहीं पे भी क्रैक नहीं होना चाहिए, कोई दरार नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपका rasgulla फट जाएगा और सब Chashni को ख़राब कर देगा। इस तरीके से गोल गोल पेड़े बना लीजिए। और देखिए मैंने सभी पेड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं, लग रहा है ना कितने बढ़िया एकदम देखने में। अब हम इसे अपनी Chashni में ऐड करेंगे। Chashni में डालेंगे एक एक करके rasgulle को। मैंने एक एक करके सभी rasgulle इसमें ऐड कर दिए हैं। देखिए जितने भी इसमें इजीली आ सकते हैं आप उतने rasgulle इसमें डालिए। अब इसमें थोड़े से हम केसर के धागे डाल देंगे, इसमें थोड़ा सा टेस्ट और अच्छा आ जाएगा। अगर आपके पास हैं तो आप डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। और अब दो से तीन मिनट के बाद हम इस तरीके से कढ़ाई को अपनी Chashni को चलाएंगे। rasgulle को आपको नहीं चलाना, इस तरीके से चलाएंगे जिससे ये सभी तरीके से अलट पलट जाएं और अच्छी तरीके से कुक हो जाएं। केसर डालने से Chashni का कलर भी देखिए कितना अच्छा आ गया है और rasgulle भी हमारे अच्छी तरीके से कुक हो रहे हैं। चार से पाँच मिनट लगभग लगते हैं इन रसगुल्लों को बनने में, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। चार से पाँच मिनट हमें थोड़ी-थोड़ी देर के बाद इस तरीके से इन्हें चला देना है और कुक होने देना है। ढक्कन लगा के मत पकाइएगा, इन्हें ढक्कन खोलकर ही पकाना होता है। ढक्कन लगा के आप इन्हें पकाएंगे तो ये फट सकते हैं। देखिए लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं और rasgulle अपने साइज़ से भी डबल हो गए हैं, अच्छी तरीके से फूल गए हैं बढ़िया करके। देखिए देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं rasgulle, एकदम बढ़िया साइज़ में डबल। और अब हम इन्हें गैस बंद करके ढक्कन लगा के बीस से तीस मिनट तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडे होने के बाद रसगुल्लों को कम से कम दो से तीन घंटे आप फ्रिज में रखिए और ये बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे। और उसके बाद इन्हें सर्व करिए ठंडे ठंडे, बिल्कुल बढ़िया। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये, बहुत अच्छे लगेंगे आपको भी खाने में। एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बने रहिएगा मेरे साथ इसी तरीके से मेरे यूट्यूब की जर्नी में और मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। धन्यवाद।